कोरोना वाइरस की वज़े से देश बर में लगे लोकडाउन के बीच भारत सरकार ने हालात को दीरे-दीरे सामाइन्य करने की तरप एक बड़ा कदम उठाया है। भारत सरकार ने फेशला किया है कि रेल यात्रा दीरे-दीरे सुरू कर दी जाएगी। भारतिये रेलवे ने 12 मई यानि की मंगलवार से ट्रेनों को फिर से चलाने का नेन्य लिया है। सुरुवात में केवल 15 रेल गाडियों को चलाया जाएगा जो गंतविये इस्तलों तक पहुँच कर वापसी यात्रा भी करेगी। टिक्टों की विक्री 11 मई यानि सो मार्च साम चार बजे से होगी। रेल मंतरा लेकी और से जारी प्रेस रिलीज में ये जानकारियां दी गई है। 12 मई से 15 जोड़ी रेल गाडियां चलाए जाएगी यानि कुल 30 रेल गाडियां सपर करेगी। ये सबी विशेश रेल गाडियां होगी। ये रेल गाडियां नई दिली से 59 सेरों में आएगी और जाएगी। दिल्ली से पठना, दिल्ली से राची, दिल्ली से हावडा, दिल्ली से डिब्रूगड, दिल्ली से अगरतला, दिल्ली से बिलासपूर, दिल्ली से भोनेश्वर, दिल्ली से सिकंद्राबाद, दिल्ली से बैंगलूरू, दिल्ली से चेनाई, दिल्ली से तिर्वन्तमपुरम दिल्ली से मंडगाउं, दिल्ली से मुंबई सेंट्रल, दिल्ली से एमदाबाद और दिल्ली से जमूतवी ये सारी रेलगाडियां वापसी यात्रा भी करेगी 11 माई को साम 4 बजे से टिक्तों की बुकिंग सुरू होगी लेकिन टिकिट खिड़किया नहीं खुलेगी इन सबी की स्क्रीनिंग होगी और जिन में बिमारी का कोई लक्सन नहीं होगा उसे ही रेलवे में सवार होने दिया जाएगा ट्रेनों की समय सूचना कुछ तीरबाद दी जाएगी रेलवे में ये भी बताया है कि इसके बाद कुछ और ट्रेनों को चलाने की योजना भी है जिस बारे में बाद में जानकारी भी दी जाएगी दोस्तों वीडियो को ज़्यादा सी ज़्यादा शेर करें और चेनल को सस्क्राइब करना ना भूलें धन्यवाद